केदारना त्रासदी के बाद फिर से उत्राखंड में भूचाल आया है और इस बार भूचाल ग्लेशियर के कारण आया है बात अब सोचने वाली ये है कि ये जो हरकंप मचा है वो इसका कारण प्रकृती नहीं बलकि खुद इनसान है जी हाँ इनसानों के द्वारा बनाये जा रहे कार पे ही ये काम हुआ है क्योंकि ठंड के समय में ग्लेशियर तो नहीं पिखलता लेकिन फिर भी ग्लेशियर पिखला है और इस त्रासदी के पीछे इनसान के तरक्की की चाहत ही है अब बात ये है कि उस त्रासदी के कारण बिहार भी अफेक्टेड हो सकता है जी हाँ बिहार भी अफेक्टेड हो सकता है गंगा के तटिये शहर पटना में भी अलर्ट जारी कर दिया गया है हाला कि ततकाल संकट के स्थिती नहीं है हिम्स खलन का प्रभाव पटना में तीन दिनों के बाद ही पता चल सकेगा जल संसादन विभाग के अवियंताओं और अधिकारियों को चौक्सी के निर्देश दिय अनुमान लगाया जा रहा है कि मंगलबार की सुबह प्रयाग राज में गंगा के जल स्तर पर प्रभाव दिखेगा सुरक्षात्म कुपाई भी तयारिया की जा रही है अवियंताओं के साथ ही प्रकाशित अधिकारियों को गंगा के किनारे लगातार गश्ट करने के निर् काल सरकार भी अब काम में लग चुकी है हुआ यह है कि चमोली में बांध के लिए सुरंगे बन रही थी विसफोट किये जा रहे थे और इसी विसफोट की आसंका से यह भी था कि ग्लैशियर में दरार आएगी फिर ग्लैशियर नदी में गिरा जील बनी जील तूटते ही त नंदा देवी संग्रचित छेत 2019 में स्थानिये लोगों ने कोट में एक अरजी भी लगाई थी कि इस तरह के बांधों का काम चल रहा है इससे आसपास जीले बन रही है इससे कभी भी बाढ़ा सकती है आखिर कार रविवार सुब यही हुआ लाइफ बिहार यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें